हाव रुफिक्स वान प्लस एक्स वोल्ट इनेबल बट नोट शॉइंग प्रॉब्लम नमस्कार डूस्तो सु आगर है अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा केस से आप जो है अपने वान प्लस की डिवाइस में वोल्ट के यह जो प्रॉब्लम है इसको केस सॉल्फ कर सकते हैं क्योंकि दोस्तो इस प्रॉब्लम पर होता क्या है जब आप वोल्ट इनेबल करते हैं लेकिन आपके जो स्क्रीन है उसमें वाल्ट शोन ही होते हैं जैसे कि आप उपर में भी देख सकते हैं ठीक है मेरा जो ही दोस्तों यह पर वाल्ट शो कर रहा है लेकिन दोस्तों किसी किसी मोबाइल पर ऐसा हो जाता है कि जब वाल्ट को इनेबल करते हैं तो उनका जो प्रब्लेम तब भी होते हैं जब आप सेटिंग को अच्छे सेट नहीं करते हैं ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको जानना होगा इसका सेटिंग और उसके बार में दोस्तों मैं आपको सॉलुइशन भी बताऊंगा तो वीडियो के सारां तक बने रहे हैं सारे साथ चैन आपको जाना है अपने मॉबाईल के सेटिंग पर सेटिंग पर जानने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहां पर वाइफा एंसप करना है इसको सेट करना है 4G पे ठीक है आपको सेलेक करना है 4G 4G सेलेक करने के बाद दोस्तों आपने सीम के अंदर पे जाईए वोल्ट को डिसेबल करकी इनेबल कीजिए उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और देन चेक आउट करके देखे आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जा था वो है डोस्तों डिस्प्ले के अंदर पर डिस्प्ले में जाए मेरा दोस्तों आप देख सकती उपर में वोल्ट शो कर रहा है ठीक है अब अपने जो वीडियो के क्वालिटी उसको थोड़ा सा इंक्रीज करके देखे आपने मोबाइल पर आपको दिख जाएगा अभी दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो वॉल्ट ऑप्शन है वो चला गया है इसको ओन करती दोस्तों मेरा जो वॉल्ट है उसका उसका आइकन जो है वो दुबारा से इनेबल होगा ऐसा नहीं कि दोस्तों आप इसको अगर बंद करते हैं तो आपका वॉल्ट बंद हो ठीक है तो यह कुछ सेटिंग से जिसके मदद से आपने प्रॉब्लम सॉर्फ कर सकते हैं अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप मोबाइल को सेफ मोड पर रिबूट कीजिए उसके लिए पाउर बोटन को प्रेस और हॉल कीजिए पाउर आफ के स्व के आपको कुछ ने मैनुएल नेटोट मिलेगा तो आपके जो नेटोट है उसको 4g पर करना डूस्तों अब व्ल को इनवल करके देखे सॉल्फ होजागा प्रॉबलम अगर इसके बाद भी नहीं होते तो जाए है सिस्टेम पर रिशेट पर क्लिक करे Reset Wi-Fi Mobile and Bluetooth पर क्लिक करके कौन से सीम पर प्रॉब्लम आ रहा है उसको सेलेक करे और उसके बार Reset सेटिंग पर क्लिक करके Mobile को Reset कीजिए और इससे क्या होगा दोस्तों आपका नेट्रोग सेटिंग रिसेट हो जाएगा नेट्रोग सेटिंग रिसेट होने के बाद चेक करके देखे सॉल्फ हो जागा प्रॉब्लम सारी साथ अगर आपका Mobile Software अपडेट नहीं है तो Mobile Software को अपडेट करें जैसे ही Mobile Software अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्फ कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आओगा दोस्तों तेंक्स टो राचिंग